Students, today we will discuss a new chapter of your Economics Class 9th. This is a Poverty as a Challenge. So let's we start today's class. Students, आप लोग अपने पास पड़ोस में आते जाते रास्ते में कहीं पर लेबर देखते होंगे, कुछ झुग्गी झोपड़ियाँ आप देखते होंगे, कुछ कंस्ट्रक्शन साइट होती है जहाँ पे बिल्डिंग बनती है, वहाँ पर आप देखते होंगे कुछ लेबर वर्क लगा रहता है, काम करता है। उनके साथ साथ में बेटा आप चाइल्ड लेबर भी देखते होंगे, ढाबा पर कुछ काम करते हैं या फिर रिक्शा खींचने वाले होते हैं। तो बहुत से ऐसे लोग देखते होंगे आप, जैसे बेगर्स हैं, भिखारी हैं, जो आपको दिखाई पड़ते होंगे। Students, about 30 crore peoples live in poverty line in India. बेटा 30 करोड़ लोग भारत में गरीब हैं। Now next point we discuss about the poverty. Students, poverty होती क्या है, गरीबी क्या होती है, इस बात को आइए हम लोग समझते हैं। देखिए, जब किसी भी व्यक्ति के पास जो बेसिक नीड होती है, जैसे कि फूड, क्लॉथ और shelter ना हो, तो हम मानते हैं कि वो व्यक्ति गरीब है। इसके साथ साथ में अच्छा जीवन जीने के लिए उसके पास साफ़ पानी पीने की व्यवस्था होनी चाहिए, मेडिकल फैसिलिटी होनी चाहिए और शिक्षा होनी चाहिए, मीन्स एजुकेशन की भी की भी व्यवस्था उसके पास होनी चाहिए। बेटा Poverty को हम दो तरीके से देखते हैं, पहला है आपका इकोनॉमिक Poverty, दूसरा है सोशल Poverty. आइए हम देखते हैं वन बाय वन करके कि इकोनॉमिक Poverty क्या होती है और सोशल Poverty क्या होती है। Most important point for you, every fourth person in India is a poor. हमारी जो भी पॉपुलेशन है उसमें से हर चौथा व्यक्ति बेटा गरीब है आज। Important headings, other indicators of poverty. Usually we जज the poverty by the level of income and consumption. देखिए, हम नॉर्मल तरीके से Poverty को जज करते हैं, देखते हैं कि वो कोई व्यक्ति कितना इनकम उसकी है और कितना वो उपभोग कर रहा है किसी भी चीज़ का। उपभोग मतलब होता है कि कितनी गाड़ी उसके पास है, कितने बंगले हैं, कितना मोबाइल यूज़ करता है, मीन्स बहुत तरीके के जो लग्जरी आइटम्स होते हैं बेटा, वो कितना उनका यूज़ कर रहा है प्रेजेंट टाइम में। अब बे-, बेटा वही यूज़ करेगा जिसके पास मनी होगी, और वो यूज नहीं कर पाएगा बेटा जिसके पास मनी नहीं होगी। आमतौर पे यही माना जाता है।
But now poverty is look through the other social indicators. लेकिन जो हमारे सोशल इंडिकेटर्स हैं उनके निगाहों में अगर देखा जाए उनके हिसाब से तो Poverty कुछ और ही होती है। जैसे कि इलिटरेसी लेवल, जो व्यक्ति इलिटरेट हैं, पढ़ाई लिखाई जिनके पास जिन्होंने नहीं किया है उनको शामिल किया जाता है। जिनके पास हेल्थ केयर फैसिलिटी ना हो, जॉब की व्यवस्था ना हो बेटा, सेफ ड्रिंकिंग वाटर ना हो, शौचालय की व्यवस्था ना हो, तो ऐसे लोगों को काउंट किया जाता है बेटा किसमें, Poverty में। Nowadays the concept of social exclusion is being very common analysis of poverty. आज बेटा जो सोशल एक्सक्लूजन है, सोशल एक्सक्लूजन का मतलब होता है जो सामाजिक तौर पर जिनका अपवर्जन किया जाता है, मीन जिनको समाज में अलग रखा जाता है किसी भी रीजन से, चाहे उनकी गरीबी के कारण हो। भारत में अगर ये देखा जाए बेटा तो ये एक कास्ट सिस्टम के थ्रू किया जाता है। जैसे कि भारत में एस टी एस सी जो हैं इनको सोशल एक्सक्लूजन का सामना करना पड़ता है, इनको समाज से बाहर मीन्स रखा जाता है इनके क्रियाकलापों के through. Important heading vulnerability. Vulnerability is state of being exposed to the possibility of being attacked or harmed either physical or emotionally. इस पिक को आप देख करके Poverty का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरीके के लोगों को हम भारत सरकार ने या हमारी गवर्नमेंट Poverty के लेवल में रखती है। से समझ सकते हैं कि Poverty होती क्या है, किस तरीके से लोग अपना जीवन यापन करते हैं, उनके पास क्या फैसिलिटी है जो आज नहीं है। देखें बेटा तो जो बेसिक नीड होती है जैसे फूड हुआ, shelter हुआ और क्लॉथ हुए, तो आपको इसमें लग ही जाएगा कि शायद इनके पास shelter की व्यवस्था, एक मकान अच्छा सा नहीं है, इनके पास कपड़े नहीं हैं, तो कहीं ना कहीं ये काउंट किया जाता है बेटा गरीबी में। और इन बच्चों के पास फूड की व्यवस्था नहीं है तो इनको भी गरीबी में काउंट किया जाता है। तो बेटा Vulnerability मीन्स होता है state being exposed to the possibility of being attacked or harm either physically or emotionally. Means किसी भी तरीके से किसी भी व्यक्ति को फिजिकली या फिर इमोशनली, ठीक है ना, हानि पहुंचाना या फिर उनको सुरक्षित महसूस करते हैं, चाहे वो फिजिकली हो या फिर इमोशनली हो, ऐसे लोगों को हम वल्नरेबल में काउंट करते हैं। मीन्स असुरक्षा, वल्नरेबल का मतलब ही होता है असुरक्षा होना। तो जैसे हमारे समाज में दो मेन होते हैं, सोशल वल्नरेबल और इकोनॉमिक। सोशल वल्नरेबल में हम काउंट करते हैं बेटा एस टी को, एस टी को, और यहाँ तक कि जो हाउस होल्ड होते हैं जिनके पास घर ना हो या वो लैंडलेस लेबर्स हों, तो उन लोगों को हम इसमें काउंट करते हैं। नेक्स्ट हमारा होता है इकोनॉमिक। इकोनॉमिक में बेटा जैसे रूरल एग्रीकल्चरल जो लेबर होते हैं और जो अर्बन कैजुअल लेबर होते हैं, मीन्स जो बेचारे एग्रीकल्चर में काम करते हैं ग्रामीण इलाकों में, उनके पास खुद की ज़मीन नहीं होती है। दूसरा जो शहरों में जा कर के कैजुअल वर्क करते हैं, मीन्स घर में जा जा कर के काम करते हैं, महिलाएं देखा होगा अपने, छोटे बच्चे देखा होगा अपने काम करते हैं, तो उनको हम इसमें काउंट करते हैं बेटा। The people from backward caste, individuals like widow, physically handicapped. दूसरी बात, जैसे जो बैकवर्ड कास्ट के लोग हैं उनको भी, या फिर जो विधो, विडो वुमेन्स हैं, फिजिकली हैंडीकैप्ड मीन्स जो विकलांग हैं, उनको भी हम इसमें काउंट करते हैं। इसमें इसलिए हम काउंट करते हैं बेटा कि उनके पास सुरक्षा की कंडीशन या जो, अ, दायरा होता है बहुत कम होता है, वो हमेशा असुरक्षित होते हैं, उनके पास इनकम का कोई विशेष दायरा नहीं होता है। They possess greater risk at the time of natural disaster, और उनको और ज़्यादा दिक्कतें महसूस होती हैं जब नेचुरल कोई डिजास्टर आ जाता है, तब, तब उनके साथ में शायद कोई नहीं खड़ा होता है। देखिए स्टूडेंट्स, इसमें बताने की यही कोशिश की गई है कि हमारे समाज के जो सबसे लोअर तबके के लोग हैं, यहाँ तक कि अब वो कोई भी जात के हों, समुदाय के हों, जैसे विडो हो गए या जो विकलांग लोग हैं, उनको कहीं ना कहीं Poverty से रिलेटेड जो भी इस दायरा है, जो भी एक साइन बनाया गया है, उससे उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, अफेक्ट होते हैं वो। उनके पास पैसे की लाइकनेस ऑफ मनी हमेशा बनी रहती है। Discuss poverty line. The estimated minimum level of income consumption needed to secure necessity of life is called poverty line. देखिए, जो मिनिमम लेवल होता है किसी भी चीज़ को उपयोग करने का, जैसे सपोज कीजिए एक क्राइटेरिया बना दिया गया है भारत सरकार के थ्रू कि अगर ग्रामीण इलाके में कोई भी व्यक्ति आठ सौ सोलह रुपये पर मंथ कमाता है और शहर में वो एक हज़ार रुपये पर मंथ कमाता है, अगर इससे ऊपर उनकी इनकम है तब वो गरीब नहीं है, अगर इससे नीचे उनकी इनकम है बेटा तो वो क्या हैं, गरीब हैं।
हालांकि बेटा ये जो डेटा दिया गया है 2011-12 का है, आज इसका कुछ और ही इनकम स्रोत बना दिए गए हैं। अब ये कौन डिसाइड करता है बेटा? ये डिसाइड करता है national sample survey of organisation. Students, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा बेटा। तो इस लेक्चर में बस हम इतना ही कवर करते हैं और दूसरे वीडियो में हम कवर करेंगे बेटा जो बचे हुए हमारे रिमेनिंग पार्ट हैं। तो आई होप आपको बहुत ही पसंद आएगा बेटा। Please like my video and subscribe my channel. Thank you students.